एक मयान में दो तलवारे नहीं रह सकती हैं। बाबा आदम से लेकर अंग्रेजों के जमाने तक ये कहावत जस्कितास है। आज का टाइम है टेक्नोलिजी वाला। टेक्नोलिजी में ये पॉसिबल हो सकता है। एक्चुली ना सही, वर्चुली सही। वैसे एक्चुल में भी ऐसा हुआ है, इंडियन क्रिकेट में बर्सों से वाइट बॉल क्रिकेट की दुनिया के दो सबसे बहतरी इंबैट्समेन साथ ही तो हैं एक टीम में। अगर आप बल्ले बाजी की बात करें तो एक तलवा स्ट्राइक ले सकती है, तो दूसरी ना स्ट्राइकर एंड पर चली जाती है। अदम के जमाने में जाने की ज़रूरत नहीं है। पिछले के पिछले दशक की तरफ देखना ही तो काफी है। इधर रोहित से करीब डेर साल छोटे विराट उस वक्त दिल्ली में दिलो जान जुटे थे क्रिकेट की ABCD सीखने में। विराट कोहली कप्तान, इंडियान अंडर 19 टीम, साल 2008। इसी साल शिलंका के खिलाब डेब्यू का मौका भी मिल गया। वहां से विराट ने पीछे मुर कर नहीं देखा। विराट ODI डेब्यू 2008। फिर दोनों युवाओं की जिन्दगी में आया वो लमहा जो टीम में आने के बाद किसी भी क्रिकेटर का सबसे बड़ा क्वाब होता है। वर्ल कप में देश के लिए खेलना। विराट इस टीम का हिस्सा बने। रोहित का नाम गायब था। पहले डेब्यू करने के बावजूद ज्यादा टैलेंटेड माने जाने के बावजूद रोहित ने ये वर्ल कप घर पर टीवी पर ही देखा। उन्होंने ये भी देखा कि कैसे 2000 वर्ल कप में सचिन और युवराज के बाद अगर किसी के चर्चे थे तो वो सिर्फ विराट के। जिनोंने मास्टर ब्लास्टर को कंधो पर बिठा कर कहा था। वहां से विराट सचिन का भार अपने कंधों पर उठाने के मिशन पर निकल पड़े। विराट आगे बढ़ रहे थे, शर्माजी स्ट्रगल कर रहे थे। कब तक? साल 2013 तक। 2013 से रोहित में वो पैट्समेंट दिखना शुरू हुआ जो मुंबई के क्रिकेट के जानकारों को बरसों से दिख रहा था। जिसके बारे में सचिन से पूछा गया कि उनके रिकार्ड को कौन तोड़ सकता है, तो उन्होंने भी विराट के अलावा सिरफ रोहित का ही तो नाम लिया था। खैर 2013 बना रोहित के करियर का सबसे यादगार साल। आईपेल की कप्तानी करते हुए रोहित पहली बार चैंपियन कप्तान कहलाए। ओपनर के तौर पर टीम इंडिया में जगा पक्की की और उसी साल वंडे में डबल सेंचुरी भी जड़ दी। रोहित से रोहित सूपर हिट हो गये। तब से एक हंजर भी तलवार बनता गया। वंडे में जितने रन विराट बनाते रोहित बेन के पीछे-पीछे बल्ला चलाते। सेंचुरी के मामले में तो विराट आगे-आगे तो रोहित पीछे-पीछे। सोने पर सुहागा क्या हुआ। रोहित वंडे में दो नहीं तीन तीन डबल सेंचुरी जड़ गये। 2013 से 2021 विराट खोली 8,283 रन्स तीस सेंचुरीज। रोहित 7,227 रन्स 27 सेंचुरीज। T20 इंटरनेशनल में भी सेंच कहानी का एक्शन रीपले ही तो दिखा। आज भी उठा कर देख लीजिए दोनों कितने करीब हैं। रन्स इन इंटरनेशनल क्रिकेट, रन्स इन T20 इंटरनेशनल्स, विराट 3,227, रोहित 3,197। 2013 से शुरू ही इस दिल्चस्प रेस के 3 साल बाद, धोनी एरा के बाद विराट युक की शुरुआत हुई। जब जब विराट को आराम चाहिए तो रोहित कप्तानी करते, टीम को जिताते। लेकिन एक बड़ा फर्क था, विराट IPL में हर बार पूरे प्रामिस से उतरते, लेकिन खाली हाथ ही रह जाते। दूसरी तरफ कैप्टन रोहित हर दूसरे साल ट्रोफी अपने नाम करते और चैंपियन कहलाते। ये सीजन छोड़ कर तो लगाता दो ट्रोफी भी ले उड़े। इसलिए चर्चा शुरू हुई, रोहित जैदा अच्छे कप्तान या विराट को ली। ये तलवारे खिचने की खबर पुकता कब होई। तब जब दुनिया घरों में लॉक थी। सोची लॉक डाउन में हर जाने माने क्रिकेटर ने इंस्ट्रा सेशन लाइव किये। विराटो रोहित एक साथ नहीं आये। जैसे ही लॉक डाउन खुला, आईपिल की दर्वाजे भी खुल गए जिसके बाद टीम इंडिया को जाना था आस्ट्रेलिया के दोरे परॉहित ने चोट की वज़ा से आईपिल का एक मैच मिस किया और अगले ही दिन पूरे आस्ट्रेलिया दोरे से इनका नाम गायक था। रोहित उसी राद नेट प्रैक्टिस करने मैदान में आ गए। विडियो डाला जो वाइरल हुना लाजमी था। फाइनल में रोहित ने हाफ सेंचरी जड़कर मुंबाई इंडियन्स को पांच वी बार चैंपियन बनाया, दुबाई की वो शाम रोहित के नाम। फिर इसके लिए शायद इंतजार था तो रवी शास्त्री की विदाई का। लेकिन शास्त्री की एक्चुल नहीं वर्चुल विदाई के दोरान ही विराट ने T20 की कप्तानी को छोड़ने का ऐलान किया। उमीद यही है कि विराट और रोहित भी कंदे से कंधा मिला कर चलेंगे भारती क्रिकेट के आने वाले कल के लिए। झाले के लिए।